आज से 10 महीने पहले मैंने ये वीडियो रिकॉर्ड करी थी।
मैंने ये चैलेंज लिया है कि मैं कमाने वाला हूँ फ्रीलांसिंग के थ्रू, वो भी एक लाख रुपए, वो भी साल के एंड तक।
जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस वीडियो के अंदर मैंने बोला था कि मैं MOBILE video editing के थ्रू कमा के दिखाऊंगा आपको वन लाख रुपीज़, वो भी साल के एंड तक। तो अभी तारीख चल रही है तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, यानी साल का एंड होने वाला है, जैसे कि मैंने उस वीडियो में कहा था। तो क्या मैं कमा पाया MOBILE video editing के थ्रू वन लाख रुपीज़? तो इस वीडियो के अंदर मैं ये डिक्लोज करने वाला हूँ कि मैंने अपनी फ्रीलांसिंग के पहले महीने में कितना कमाया था और अभी मैं कितना कमा रहा हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक आपको ये पता चल जाएगा कि क्या असली में आप, अगर आप एक मोबाइल वीडियो एडिटर हैं या आप एक वीडियो एडिटर हैं, तो क्या आप फ्रीलांसिंग से एक लाख रुपए कमा सकते हैं। तो इस वीडियो के एंड में आपको उसका जवाब मिल जाएगा। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम अपनी फ्रीलांसिंग की पहली तारीख से, यानी बाईस दिसंबर के समय मुझे अपना पहला फ्रीलांसिंग क्लाइंट मिला था। वो मुझे मेरे यूट्यूब चैनल के थ्रू मिला था, क्योंकि उन्होंने मेरी एक यूट्यूब वीडियो देखी थी जिसके अंदर उनको मेरी एडिटिंग बहुत पसंद आई थी। उन्होंने मेरे को मेल करा, उन्होंने कहा कि मुझे इस तरीके के एडिटर की ज़रूरत है। उनको एक वॉइस ओवर के ऊपर बी रोल लगाने वाला एडिटर चाहिए था। तो मैंने सोचा कि ये तो बहुत ज़्यादा आसान एडिटिंग है, लगा था मुझे कि आसान होगी, लेकिन <laughs> जैसे ही मुझे काम मिला, अ, मैंने काम करना स्टार्ट किया और हमने पहला प्रोजेक्ट जो करा था वो पाँच मिनट की वीडियो थी और उसके मुझे पूरे तीन सौ रुपये मिले थे। तो मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हो गया कि video editing के थ्रू मैंने पैसे कमाए। पहली बार मैंने अपनी ऑनलाइन अर्निंग करी। दोस्तों आपको बिल्कुल पता नहीं है कि मैं कब से इस चीज़ के ऊपर ट्राई कर रहा हूँ ऑनलाइन अर्निंग के ऊपर। जब मैं टेंथ क्लास में था तब से मैं इस चीज़ के ऊपर लगा हूँ और जब इतने समय से आप हर चीज़ ट्राई कर लेते हैं, मैंने यूट्यूब पे हर वीडियो देख ली कि कैसे करके क्या करना है, मैंने ई बुक सेलिंग से लेके सब कुछ देख लिया था, तो मैं तब से लगा हुआ था। लेकिन जब मैंने पहली बार अपनी ऑनलाइन के थ्रू पहली अर्निंग करी यानी तीन सौ रुपये, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। मैंने सोचा था कि मैं वो तीन सौ रुपये को लूँगा, उन तीन सौ रुपये का मैं फ्रेम बना दूंगा, लेकिन अभी तक वो हुआ नहीं क्योंकि ये ऑनलाइन ही पैसे मिले थे तो मैंने लगा नहीं पाया, लेकिन डेफिनेटली उसको फ्रेम बनाने वाला हूँ। तो ये तो जर्नी थी मेरी पहला प्रोजेक्ट की पहली इनकम का। तो उस प्रोजेक्ट को करने में मुझे लगभग चार दिन लग गए थे। अब आप बोलेंगे कि पाँच मिनट की वीडियो एडिट करने में कोई चार दिन लेता है क्या, लेकिन सच बताऊँ मुझे जितना आसान लगा था उतना आसान ये हुआ नहीं, क्योंकि मैंने सोचा था कि बस बी रोल डाउनलोड करने हैं और वॉइस के आगे लगा देना है, इतना मुझे आसान लगा था, लेकिन इतना आसान था नहीं। इतना ज़्यादा करेक्शन आए, इतना ज़्यादा काम हुआ कि जैसे कैसे करके हमने चार दिन के अंदर एक वीडियो फाइनलाइज करी जो कि पाँच मिनट की थी। और इस तरीके से मैंने अपने पहले फ्रीलांसिंग इनकम करी जो कि तीन सौ रुपये की थी। और उस महीने हमने अच्छे से काम करा उन्हीं क्लाइंट के साथ। उस महीने हमने लगभग बनाए तेरह सौ रुपये और लगभग मैंने सात वीडियो एडिट करी थी। तो ये मैं रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर दिया था मैंने उस समय से ही फ्रीलांसिंग का जितना भी है वो था, क्योंकि मैं फ्रीलांसिंग को एज अ बिजनेस के तौर पे ले रहा था, क्योंकि इसमें मुझे मज़ा आ रहा था कि अगर हम फ्रीलांसिंग को एक नॉर्मल वे में देखते हैं तो उतना मज़ा मुझे नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने उसे बिज़नेस के नज़रिए से देखना स्टार्ट करा तो मुझे बहुत मज़ा आ रहा था। तो इसलिए मैंने ये सब चीज़ें नोट करी हुई थी। मैंने पहले महीने कमाए तेरह सौ रुपये अपनी फ्रीलांसिंग के थ्रू। आते हैं अपने दूसरे महीने। तो दूसरा महीना था हमारा फैब का, जिसके अंदर एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई।
और मैं इतनी ज़्यादा video editing कर रहा था और जैसे कि पता है कि मैं मोबाइल का यूज़ कर रहा हूँ तो मैं चार्जिंग करते समय भी मोबाइल का यूज़ कर रहा था, तो इस वजह से मेरा फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था। और एक समय ऐसा आया कि मेरी फ़ोन की बैटरी फूलने लग गई। और इस महीने में मैं लगभग चार क्लाइंट के साथ काम कर रहा था, लेकिन इस महीने हमने लॉस किया छः सौ चालीस रुपये का, क्योंकि फ्रीलांसिंग से मैंने जितना भी कमाया था इस महीने भी और इससे पहले भी वो सब मेरा मोबाइल पे लग गया। मेरे पूरे ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ यानी चौबीस सौ रुपये मैंने मोबाइल की बैटरी को ठीक कराने में लगा दिया। और तेरह वीडियो हमने एडिट करी थी और ये मोबाइल को हमने ठीक कराया, उसमें हमारे सारे पैसे चले गए। जितना हमने फ्रीलांसिंग से दो महीने में कमाया था सब उसी वक्त गायब हो गया। उसके बाद आया तीसरा महीना यानी मार्च का महीना। जो हमने फ़ोन ठीक कराया था वो फ़ोन फिर से ख़राब होने लग गया। लेकिन इस बार ये सही था कि मेरे पास इस फ़ोन की छः महीने की वारंटी थी, तो उस वजह से वो फ़ोन की बैटरी फिर से ठीक हो गई। तो video editing कर करके इतना ज़्यादा फ़ोन हीट हो रहा था कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी इसमें एडिटिंग करना। तो मैंने दो बार बैटरी चेंज करा दी। एक बार तो बच गए हम क्योंकि उस समय हमारे पास वारंटी थी, तो इसलिए फ़ोन की बैटरी फ्री में चेंज हो गई, लेकिन एक बार हमारे पैसे लग गए। तो इस तरीके से हमारा तीसरे महीने में मैंने लगभग आठ क्लाइंट के साथ काम किया और लगभग मैंने कमाए तीन हज़ार रुपये। और लगभग मैंने सोलह वीडियो एडिट करी और इसके बाद से मैंने समय काउंट करना स्टार्ट कर दिया था कि आखिर मुझे एक वीडियो को एडिट करने में कितना समय लग रहा है और मैं कितना काम कर रहा हूँ। तो उसके बाद आता है अप्रैल का महीना। यह महीना बहुत ज़्यादा हार्ड रहा मेरे लिए, क्योंकि इस महीने के अंदर मेरे को बहुत ज़्यादा काम तो मिला, लेकिन सच बताऊँ तो इस महीने इतना काम मुझे मिला कि मुझे video editing से नफरत होने लगी थी। मैं video editing को एज अ शौक के तौर पर करता था, लेकिन जब मुझे इसे कमाने का मौका मिला तो मैंने कमाना शुरू करा। लेकिन एक समय ऐसा आया जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि अप्रैल के समय मुझे काम तो ज़्यादा मिला, लेकिन इतना ज़्यादा काम हो गया था कि मैं दिन के बारह बारह घंटे काम कर रहा था। जैसे मैं सुबह उठता, सात बजे उठता और फिर रात के सात बजे मुझे काम वापस लौटाना पड़ता, यानी बारह बारह घंटे, वो भी एग्जैक्ट ऐसा नहीं कि मैं इसमें भी ब्रेक ले रहा हूँ, मेरे को पूरा का पूरा काम करके उन्हें देना पड़ता, क्योंकि वो मुझे ऐसा नहीं कि बैकअप में मेरे पास वीडियो रहती, मेरे पास आज वीडियो आई मुझे वो आज ही देना पड़ता था। तो ये प्रॉब्लम मुझे बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ी और इस वजह से सच बताऊँ तो मुझे video editing से बहुत ज़्यादा नफरत हो गई थी। मैंने सोच लिया था कि ये तो बहुत बेकार है video editing में जिस तरीके से आया था, मुझे video editing से खुद ब खुद नफरत होने लगी थी। आप सोच सकते हैं कि जब मुझे video editing से ही नफरत होने लगी तो कैसा काम मैं कर रहा था। तो ये प्रॉब्लम उस समय बहुत आई, लेकिन मैं क्लाइंट को छोड़ना चाह रहा था उस समय, लेकिन मैं छोड़ नहीं पा रहा था क्योंकि मुझे क्लाइंट ने बहुत कुछ सिखाया था और मैं चाहता नहीं था कि मैं अपने क्लाइंट को छोड़ूँ। तो इस वजह से मैंने सोचा कि चलो एक महीना और काम करते हैं। अगर मैं आपको एग्जैक्ट अमाउंट बताऊं कि उस महीने हमने कितना कमाया था, तो उस महीने मैंने पूरे पचास वीडियो एडिट करी थी और मैंने पूरे तीन सौ घंटे काम किया था। तीन सौ घंटे पूरा महीने का है और लगभग मैं पच्चीस दिन काम करता था, तो लगभग बारह घंटे से भी ज़्यादा का समय मेरे को लग रहा था एक दिन में। तो मैंने पूरी पचास वीडियो एडिट करी थी उस समय और हमने कमाया था उस समय five thousand four hundred forty five rupees, यानी हमने लगभग साढ़े पाँच हज़ार रुपये कमाए थे उस महीने के अंदर। <laughs> आप सोचेंगे ये तो खुशी की बात है, सीधा मैं तीन हज़ार से पाँच हज़ार पे आ गया, लेकिन लेकिन उस समय मेरा मूड पूरी तरीके से ख़राब हो गया था, क्योंकि अब मुझे पैसे से मोटिवेशन नहीं आ रहा था, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा लोड बढ़ चुका था वहाँ पर, करेक्शन इतने आ रहे थे और प्रेशर बहुत था, क्योंकि उसी समय मैं वीडियो लेता था, एक दिन में दो दो वीडियो तीन तीन वीडियो एडिट करनी पड़ती थी मुझे और उसी समय उन्हें देनी पड़ती थी। तो मैंने सब कुछ बंद कर दिया था, बाहर निकलना तक बंद कर दिया था, क्योंकि काम मुझे कंप्लीट करके देना था उन्हें। तो ये उस समय बहुत ज़्यादा टफ टाइम था मेरे लिए। उसके बाद आता है अगला महीना, यानी मई का महीना, जो कि है पाँचवा महीना मेरे फ्रीलांसिंग का। तो इस महीने मैंने पूरे छः क्लाइंट के साथ काम किया। क्लाइंट ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो मैंने इस समय छः क्लाइंट के साथ काम किया और लगभग मैंने 45 वीडियो एडिट करी और इसमें भी मैंने 250 घंटे काम किया, पूरे महीने का मैं बता रहा हूँ। इस महीने मैंने सेल्स करी थी चार हज़ार एक सौ नब्बे रुपये मैंने कमाए थे फ्रीलांसिंग के थ्रू इस महीने। उसके बाद फिर इस महीने भी काम बहुत ज़्यादा हुआ, सेम उसी तरीके का। और <laughs> इस महीने मैंने video editing को छोड़ना कंफर्म कर दिया था कि मैं video editing को छोड़ने वाला हूँ। तो मैं यूट्यूब पर सर्च मारने लग गया था और मुझे वहाँ पर एक वेब डिज़ाइनिंग वाली स्किल दिखी कि वेब डिज़ाइनिंग के अंदर बहुत पैसा है। और ये बहुत सारे क्रिएटर के साथ होता है, जब कभी भी अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम फेस आएगी, जब आप ऐसे कुछ करेंगे, आपको ऐसा लगेगा कि मैं इतना कम कमा रहा हूँ, सामने वाला मेरे से ज़्यादा कमा रहा है, तो आप उसकी वाली स्किल को पकड़ना स्टार्ट कर देंगे। जैसे कि मुझे लगा था उस समय कि मैं वेब डिज़ाइनिंग में चला जाता हूँ क्योंकि उसमें ज़्यादा पैसा है, क्योंकि मेरे को वही दिख रहा था वहाँ पर कि लोग वेब डिज़ाइनिंग से इतना ज़्यादा कमा रहे हैं, तो मैं video editing को छोड़ने वाला था उस समय। लेकिन उस समय कुछ ना कुछ ऐसा हुआ जिस वजह से मैं आज भी video editing कर रहा हूँ। तो आखिर क्या हुआ उस समय मैं आपको बता देता हूँ। तो उस समय हमें एक एजेंसी की तरफ से ऑफ़र आया था काम करने का और मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया था क्योंकि वो मुझे एक वीडियो के पूरे पाँच सौ रुपये दे रहे थे एडिट करने के। मैं सोच भी नहीं सकता था कि कोई असली में एक वीडियो को एडिट करने के पाँच सौ रुपये भी दे सकता है, क्योंकि मैं अभी तक लगभग एक वीडियो को एडिट करने के पच्चीस से सौ रुपये लेता था और वही मेरा काम चल रहा था, इतना ही मैं चार्ज कर रहा था और इतना ही मुझे काम मिल रहा था। लेकिन जब मेरे सामने ये ऑफ़र आया कि आपको एक वीडियो एडिट करने के पाँच सौ रुपये मिलेंगे तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया। <laughs> और जहाँ पर मेरा मोटिवेशन डाउन हो गया था कि video editing छोड़ने का, यहाँ पर मेरा मोटिवेशन फिर से आ गया कि नहीं, video editing से पैसा कमाया जा सकता है। लेकिन अभी भी ये पूरी कहानी नहीं है, आप पूरी कहानी सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आखिर असलियत में क्या हुआ। तो फिर क्या हुआ, उस महीने मैंने पूरी तरीके से उस एजेंसी वाले के साथ काम किया। ये वीडियो वो भी देख रहे होंगे, होंगे मुझे जैसा लगता है। तो हुआ ऐसा कि मैंने उनके साथ काम किया और लगभग हमारा जो बैलेंस बना था ट्वेंटी थाउजेंड का बना था और वो पैसे नहीं दे पा रहे थे क्योंकि उन्होंने बोला था कि कंडीशन अभी ठीक नहीं है। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, मैंने उन पर भरोसा करा, मैंने कहा कि कोई दिक्कत नहीं है कि आप, आपका जब मन करे आप मुझे दे देना। तो ऐसे ही काम चल रहा था। फिर क्या हुआ कि ट्वेंटी थाउजेंड के करीब बैलेंस आया हमारा और मुझे कभी वो पेमेंट मिली नहीं। तो ये है वो कहानी जहाँ पर मुझे पूरे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हुआ। लॉस तो नहीं बोलेंगे, लेकिन सच बताऊँ तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं <laughs> जो कि मुझे लगता है कि आप ये ज़रूर देख रहे हैं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैंने उस चीज़ का बुरा नहीं माना, क्योंकि आपसे मुझे बहुत कुछ सीखने के लिए मिला कि भरोसा हर किसी पे नहीं करना चाहिए। मैंने एक चीज़ ज़रूर सीखी कि video editing में वहाँ जहाँ पर क्विट करने वाला था, वहाँ पर मुझे आपके साथ काम करके पता चला कि नहीं, video editing से इतना भी कमाया जा सकता है। भले मुझे वो पैसे नहीं मिले, लेकिन मैं वहाँ से मेरा दिमाग खुला कि असली में video editing से लोग इतना कमा रहे हैं। उसके लिए thank you. लेकिन <laughs> आपने एक चीज़ मुझे ज़रूर सिखाई जिसे मैं हमेशा याद रखूँगा। लेकिन उस समय अगर आप मेरी सिचुएशन में होते तो आप भी भरोसा करते, क्योंकि सिचुएशन ऐसी थी जिसके ऊपर मैं डीपली जाना नहीं चाहता, क्योंकि ये एक बिज़नेस का पार्ट है जहाँ पर आपको लॉसेस भी देखने के लिए मिलेंगे और फ़ायदे भी देखने के लिए मिलेंगे। तो सच बताऊँ तो मैंने बिल्कुल भी बुरा नहीं माना था। इस चीज़ का मेरे को बुरा लगा था कि ट्रस्ट करने के बाद ऐसा सब कुछ हुआ। मुझे पैसे का लॉस हुआ, उससे मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन मुझे इस चीज़ से फ़र्क पड़ा कि मेरा ट्रस्ट ब्रेक हुआ, क्योंकि मैंने किसी पे भरोसा करा और वो भरोसा टूट गया। तो बस इसी चीज़ का मुझे बुरा लगा था, बाकी और कोई बात का बुरा नहीं लगा। तो बाकी सीखने के लिए बहुत मिला, माइंड बहुत खुला। तो एज अ freelancer ये भी आपके साथ होगा। फ्रीलांसिंग ऐसा नहीं कि आपको सीधा ऊपर जाते हुए दिखती है, फ्रीलांसिंग आपको ऊपर नीचे हर जगह जाते हुए दिखती है। एज अ बिजनेस आप जब देखेंगे तो आपको इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिजनेस का ये हिस्सा होता है। तो फ्रीलांसिंग करे हुए मुझे लगभग छः महीने हो चुके थे, तो हम पहुँच चुके थे अपने सातवें महीने में। अ, मैंने एजेंसी की वजह से अपने कई सारे इंडियन क्लाइंट लूज़ कर दिए थे, तो इसलिए मेरे पास सिर्फ तीन क्लाइंट थे। सीधा आठ से मैं तीन पे आ गया था, क्योंकि एजेंसी की वजह से मैंने अपने क्लाइंट लूज़ करना स्टार्ट कर दिया था। तो मैं सिर्फ तीन क्लाइंट पे था, लेकिन मुझे उससे दुख नहीं था, क्योंकि मुझे प्रेशर बहुत हल्का लग रहा था जब मैंने इतना सारा काम नहीं था। तो उस समय मैंने सिर्फ छः सौ तीस रुपये कमाए। तो आपको लोकेशन में और लाइटनिंग में चेंजेस दिख रहे होंगे, क्योंकि ये वीडियो मैं अगले दिन शूट कर रहा हूँ। तो आज है 2024 की पहली तारीख, यानी आज है नया साल। तो हैप्पी न्यू ईयर आप सबके लिए। मेरी फ़ोन की स्टोरेज भर गई थी, तो मैं वहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ जहाँ पर मैंने छोड़ा था। तो हम थे अपने सातवें महीने फ्रीलांसिंग के, जहाँ पर आपको पता है कि हमने इस महीने सबसे कम रुपए कमाए अकॉर्डिंग टू सेवन मंथ, क्योंकि आपको जैसे कि पता होगा कि हमने अपनी फ्रीलांसिंग स्टार्ट करी थी बाईस दिसंबर से, और उस महीने हमने कमाए थे तेरह सौ रुपये, यानी उस महीने से भी बहुत ज़्यादा कम। मज़े की बात यह थी कि आने वाला आठवें महीने में हमारे पास कोई भी और क्लाइंट नहीं था, क्योंकि एजेंसी की तरफ से भी काम आना बंद हो गया था, और उसी चक्कर में मैंने सारे के सारे अपने इंडियन क्लाइंट छोड़ दिए थे। आने वाला आठवां महीना लग रहा था कि पूरी तरीके से ख़राब जाने वाला है। ऊपर से मेरे को वहाँ पर ये रियलाइज़ हो रहा था कि ये समय अब नहीं हो पाएगा मेरा चैलेंज, जो कि मैंने आपको कहा था कि मैं MOBILE editing के थ्रू एक लाख रुपए कमाऊंगा एक साल के अंदर, वो मुझे लग रहा था कि अब कंप्लीट नहीं हो पाएगा, क्योंकि पूरे आठ नौ महीने हो चुके हैं फ्रीलांसिंग को स्टार्ट करे हुए। ऊपर से मेरे को ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का लॉस भी हो गया। तो अब लग रहा था कि मुझे कि अब नहीं हो पाएगा ये। और जबकि मैंने, अगर आप ये चेक देखें, ये चेक भी मैंने साइन कर दिया था लगभग आठ से नौ महीने पहले। तो ये मैंने INSTAGRAM- पे भी डाला था, इसमें अमाउंट आप दे सकते हैं। इसमें अमाउंट कैमरे में शायद से ढंग से नहीं दिख रहा हो। इसमें जो अमाउंट लिखा है वो है वन लाख रुपीज़, और तारीख मैंने यहाँ पर एक दिसंबर की डाली थी, जो कि हो चुका है वैसे तो। तो यहाँ पर मैंने एक दिसंबर की तारीख डाली थी। तो यहाँ पर मुझे लग रहा था कि नहीं हो पाएगा। तो उसके बाद आ, मैं ये डिसीज़न लेता हूँ कि अब हम हमारे पास कोई भी क्लाइंट नहीं है, और तो और मुझे इंटरनेशनल मार्केट के बारे में पता चल चुका था कि कैसे करके इंटरनेशनल क्लाइंट के साथ आउटरीच करते हैं। तो मैंने सोचा चलो ट्राई करके देखते हैं। हमने टारगेट रखा इंटरनेशनल। उस समय कुछ ऐसा हुआ कि जिसकी वजह से मैं आज यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ कि हमने अपना पहला इंटरनेशनल क्लाइंट क्लोज करा। जो महीना हमारा सबसे बेकार जाने वाला था उस महीने हमने पूरे कमाए पूरे बीस हज़ार रुपये। मैं आपको अपनी पहली पेमेंट दिखाऊँ इंटरनेशनल वाली तो वो कुछ इस तरह की दिखती है, जो कि है टू फिफ्टी डॉलर, इंडियन करेंसी में करें तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। तो पहली बार हमने इतना बड़ा अमाउंट टच करा पूरी अपनी freelancing Journey में, और वो भी उस समय जिस समय सबसे डाउनफॉल हमारी फ्रीलांसिंग का था। वो कहते हैं ना कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। आने वाला जो अगला महीना था यानी नौवां महीना हमारी फ्रीलांसिंग का, उस समय हम उसी क्लाइंट के साथ काम कर रहे थे और मैं पूरी तरीके से कंफर्टेबल हो गया था, क्योंकि काम कम करना पड़ रहा था और पैसे ज़्यादा आ रहे थे, तो मैं बहुत ज़्यादा अपने कंफर्ट जोन में चला गया था। लेकिन किसको पता था कि आगे क्या होने वाला है। तो उसके बाद आया दसवां महीना, जिस समय हमारे इंटरनेशनल क्लाइंट के साथ भी काम आना बंद हो गया। <laughs> यहाँ पर भी हम बिल्कुल, हमें पूरे महीना काम नहीं मिला, लेकिन अचानक से एक चीज़ हुई कि हमें बीच में थोड़ा बहुत काम मिल गया, जिसकी मदद से हमने इस महीने को ज़ीरो जाने से बचा दिया। ये अक्टूबर का महीना था और इस समय हम ज़ीरो पे जाने वाले थे, लेकिन अचानक से थोड़ा बहुत काम आया मुझे इधर से, जिसकी मदद से हमने इस महीने तीन हज़ार रुपये कमा लिए। और जो इंटरनेशनल क्लाइंट था वहाँ से काम अभी भी नहीं आ रहा था। उसके बाद आता है ग्यारहवां महीना यानी नवंबर का महीना, जो कि मेरे लिए था स्पेशल, क्योंकि उस समय था मेरा जन्मदिन और मैं सोच रहा था कि नवंबर तक तो अब मैं कमा ही लूँगा एक लाख रुपये। लेकिन <laughs> किसने सोचा था कि ये महीना वो जाने वाला है जो कि मैंने कभी सोचा भी ना हो। तो इस महीने जो हमने इंटरनेशनल क्लाइंट को क्लोज़ करा था उसकी तरफ से रिप्लाई आने भी बंद हो गए थे। फिर क्या था, मैं सोच रहा था वही हो गया। ये महीना हमारा सबसे ज़्यादा डाउन वाला महीना गया। इस महीने हमने कमाए बिल्कुल ज़ीरो रुपये, यानी एक रुपये भी नहीं कमा पाए, जबकि हमारी पूरी फ्रीलांसिंग के बारह के बारह महीने में अभी तक कोई भी ऐसा महीना नहीं गया था जिस महीने में हमने एक रुपये ना कमाया हो। और फिर आने वाला था दिसंबर का महीना, जो कि था बारह महीना, हमारे चैलेंज का आखिरी महीना। लेकिन अब तो सारी तरफ से उम्मीदें छूट चुकी थी। <laughs> लेकिन आपको पता होगा, वो कहते हैं ना कि जो होता है अच्छे के लिए ही होता है। तो आप समझ गए होंगे कि इस समय क्या होने वाला है। तो यही है वो बारहवां महीना यानी दिसंबर का महीना, जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, भले ही मैंने अभी ख़त्म हुआ है, जो कि है बारहवां महीना हमारी फ्रीलांसिंग का, यानी अब हमें हो चुके हैं फ्रीलांसिंग करते हुए एक साल। और इस समय कुछ ऐसा हुआ कि जो कि आपको भी मज़ेदार लगेगा। तो इस महीने हमारा जो पुराना इंटरनेशनल क्लाइंट था वो वापस आ गया, ऊपर से हमें कुछ एक्स्ट्रा काम मिलना भी स्टार्ट हो गया, जिसकी मदद से हमने इस महीने बहुत ज़्यादा काम किया और हमने इस महीने अपनी पूरी फ्रीलांसिंग का सबसे ज़्यादा बड़ा अमाउंट क्लोज किया। हमने इस महीने टोटल पर मंथ हमने पूरे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ कमाए। <laughs> ये बोलने के लिए बहुत बड़ी चीज़ है मेरे लिए, आपके लिए होगी या नहीं मेरे को नहीं पता, लेकिन मुझे पता है कि मैंने अपनी freelancing Journey कहाँ से स्टार्ट करी थी। मैंने पच्चीस रुपये एक वीडियो के एडिट करने से स्टार्ट करी थी और आज मैं एक वीडियो के इतने चार्ज करता हूँ कि मैं कैमरे के सामने बोल भी नहीं सकता। हमने स्टार्ट करी थी बाईस दिसंबर दो हज़ार से। इस महीने मैंने पहले महीने कमाई थी तेरह सौ रुपये, यानी उसे हो चुके हैं एक साल, और इस महीने हमने कमाए हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। यानी स्टार्टिंग करी थी थर्टीन हंड्रेड से और एंड करा है हमने इस साल का फिफ्टी थाउजेंड से। तो इसका मतलब चैलेंज कंप्लीट हो चुका है। हमने जो टोटल अमाउंट कमाया इस पूरे 12 महीने में वो कुछ इतना निकल के आया है। आपने मेरी freelancing Journey से क्या सीखा? आपने यहाँ पर देखा होगा कि जहाँ जहाँ पर डाउनफॉल आया है उसके बाद ज़रूर कुछ बड़ा हुआ है। तो यानी जहाँ पर आपको लगे कि ये समय छोड़ने का है, अगर आप थोड़ी सी और मेहनत करें और वहाँ पर रुके रहें तो ज़रूर आपको कुछ देखने के लिए मिल सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये आपके साथ काम करेगा, ये मेरे साथ काम किया इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। इस तरीके से जो चैलेंज मैंने लिया था कि MOBILE Video Editing के थ्रू मैं कमाऊँगा पूरे एक साल के अंदर 1 लाख रुपए, वो हमने कंप्लीट कर दिया। तो मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा अपने एक्सपीरियंस में जो कि मैंने इन 12 महीने में सीखा। मैं आपको सिर्फ ये कहूँगा कि इस समय में बहुत सारे लोग आ रहे हैं फ्रीलांसिंग सीखने के लिए, वो भी खासकर video editing के ऊपर। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये कहूँगा कि यहाँ पर लंबा वही कमाता है जो कि लंबा टिकता है। जैसे कि आपको पता है मैंने स्टार्टिंग सीधा बीस पच्चीस हज़ार रुपये से नहीं कर दी थी, मैंने स्टार्टिंग करी थी पूरे तेरह सौ रुपये पर मंथ से, और उस समय मैं लगभग 20 से 30 वीडियो एडिट कर रहा था। तो मैंने वहाँ से स्टार्ट किया था और ऐसा नहीं कि सीधा ही मैंने अगले 2 महीने 3 महीने से मैंने ज़्यादा कमाना स्टार्ट कर दिया था। वक्त लगता है, आप सीखते हैं, फिर जाके आप उस लेवल पे पहुंचते हैं। तो एंड में मैं आपको एक ही सजेशन देना चाहूँगा कि आप कंज्यूम करना बंद कर दीजिए और एक्शन लेना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि इन the end आपको एक्शन ही आपको वहाँ पर पहुँचाएगा जहाँ पर आपको पहुँचना है।